हेलो एविबंगे मन मैं नमन वेल्कम बैक तो टैक्टलस गजेड डॉटकॉम तो आजकी इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप पेड अप्लिकेशन को फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फोन में तो बड़े इसी तरीके से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, paid application in the sense कि जो applications पैसों में आपको मिलती है और उनके जो price होते हैं वो बहुत जादा high होते हैं तो उन applications को भी आप free में install कर सकते हैं अपने phone को बहुत easy step के साथ आपको बताऊंगा तो आपको इसमें कोई root root करने की दरवत नहीं है बस एक application से application ने उसको install करने की दरवत है और आप सारी paid application जो है वो free में install कर सकते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं नीचे एक subscribe का button होगा उसको press कर दीजे ताकि ऐसी जो वीडियो है वो मैं आप तक लाता रहूँ तो इस वीडियो को start करते हैं तो एक application जो है वो आपको install करनी है तो वो application आपको play store के अंदर नहीं मिलेगी गूगल play store पे नहीं मिलेगी वो आपको google chrome से download करनी पड़ेगी तो हम google chrome पे सीधे जाएंगे और उस application का नाम जो है वो डालेंगे तो उस application का नाम है ac market ac market हम search कर लेते हैं तो आपको यह website की link आपको मिल जाएगी और अगर आप यह ऐसे search नहीं करना चाहते तो description के अंदर मैंने इस website के link देके रखिए तो आप उसके तुरू भी यह website को open कर सकते हैं आपको यहाँ पर बड़ा सा download now का button मिलेगा आप यह चाहे तो website है वो आप देख सकते हैं यह illegal website है कोई illegal काम नहीं है यह तो आपको यह download now का button दिख रहा है इस पर प्रेस करना और एक जो application है वो download हो जाएगी तो इस application को download होते से ही आपको install करना है और install होने के बाद यह जो इस तरीके का icon जो है आपको मिल जाएगा मैंने already download करके install करके रखी है तो मैं directly जो है वो इस application को open करूँगा AC market करके applications है तो इसमें आपको कुछ permission वगए है वो देनी पड़ी के normal permission है जो हर application मानता है यह permission दे के आपको एक play store type का interface देखने को मिल जाएगा उसी के तरह इसमें games, modes, हर type के applications और जो भी बाकी की चीज़े है जो आप play store पे, google play store पे search करते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी तो इसमें आपको जो भी application है जो आपने google play store पे देखीए जो paid है वो आप यहाँ पे search करके देख सकते हैं search कर सकते हैं कि वो application यहाँ पे free है या नहीं है क्योंकि इस application में जितनी भी apps हैं वो सारी free हैं तो जैसे मैं search करता हूँ modern combat modern combat 5 करके जो है modern combat 4 जो है वो 549 रुपीज का मिल रहा है google play store पे चलिए देखते हैं यह मैंने इस पे search किया है अब देखते है modern combat 4 zero hours जो है वो game down हमें यहाँ पे मिल चुका है और यह बिल्कुल free है आप देख सकते है download का जो है वो button आपको यहाँ पे मिल जाएगा अब अगर मैं play store पे जाता हूं और आपको इस application को दिखाता हूं तो यह देखिए आप यह जो same game है जो मैंने AC market में search किया था Google play store पे इसकी कीमत मैं आप लोगों को दिखा देता हूं गूगल play store पे इसकी कीमत है 549 रुपीज तो modern combat का जो प्राइज है वो 549 रुपीज है और AC market जो है उस पे जो application है वो आपको free में मिल रही है तो इसका क्या reason है कि जो यह आपको free में मिल रही है अपने play store पे इसको free कर दिया है तो आप इसको यहाँ पर download कर सकते हैं इसमें कोई भी legal illegal वाली कोई भी scene नहीं है आप इसको directly यहाँ पर install कर सकते हैं तो यहाँ पर download का button दिख रहा है आपको यहाँ पर tap करना है और आप अगर notification को अगर आप करेंगे तो आपको यहाँ दिख 1-2 GB की तपका यह game है तो आपको यह free में मिल जाएगा ऐसी बहुत सी applications है गेम से जिसको आप free में जो है वह download कर सकते हैं जैसे मैंने आपको यह करके दिखाया है यह थे कुछ free steps जिसके थूँ आप कोई भी paid application महेंगी सी महेंगी application जो है वह free में download कर सकते हैं जैसे में एक औ और एक्जामपल आपको देता हूँ यह 9 master करके एक pro video editor है जो google play store के अंदर पैसो में मिलता है और आपको watermark भी देता है लेकिन आप इसे AC market से download करते हैं तो आपको जो है इसका pro video editor मिलने वाला है और आपको कोई भी watermark आपको देखने को नहीं मिलेगा तो ऐसी प्रकार की बह easily जो है वो download कर सकते हैं और अपने phone में install कर सकते हैं तो guys इस video में सिर्फ इतना ही I hope यह video आपको पसंद आई हो अगर यह video आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज इस video को like करें और मेरे channel को subscribe करें ताकि ऐसी videos जो है वो मैं आप तक लाता रहूं और bell icon को भी press करें ताकि आ प्लीज इस आपको भी आपको